उम साइराम, हरहर महादेव, आज का साइसंदेश आज फिर से एक नया सवेरा आपके जीवन में उम्मीद की नई कीरन लेकर आचुका है उठें, अपने दिन की शुरुवात करें और सबसे पहले उस भगवान का शुक्रियादा करें जिनोंने आज फिर से एक नया दिन दिया है आपको अपने सपने पूरा करने के लिए सबसे पहले भगवान से प्राटना करें, उनका शुक्रियादा करें और हमें सबसे पहला काम भी यही करना चाहिए क्योंकि दिन भर हम काम में व्यस्त रहते हैं, हमें समय नहीं मिल पाता है उस परमात्मा का शुक्रियादा करें उनसे प्रार्थना करें, अगर कोई भूल हुई है, गलती हुई है तो शमा मांग ले क्योंकि प्रार्थना में बहुत शक्ती होती है प्रार्थना और विश्वास नमुम्किन को भी मुम्किन बना देते हैं जब कभी-कभी हम बाबा से कुछ मांगते हैं हमारी प्रार्थना पूरी नहीं होती है हमारी इच्छा पूरी नहीं होती तब हम दुखी हो जाते हैं और निरास हो जाते हैं तो ऐसा कभी ना करें क्योंकि बाबा हमें वो कभी नहीं देते जो हमें अच्छा लगता है वो हमें वही देंगे जो हमारे जीवन के लिए अच्छा है जब आप जीवन में कभी हार जाएं तो उदास या परिशान ना हो क्योंकि हर काम को सीखने के लिए समय लगता है हम एक दम से कुछ भी पा नहीं सकते कुछ भी सीख नहीं सकते इसलिए उठो और अपने काम की फिर से शुरुवात करो क्योंकि धीरे धीरे तुम सब कुछ सीख जाओगे और एक दिन काम्याब भी हो जाओगे जब बार-बार हारते हो तो उदास हो जाते हो परिशान हो जाते हो और खुद का ख्याल भी नहीं रख पाते हो जब कोई बच्चा दुख में होता है तो सबसे जादा उसका दुख उसकी मा को होता है तो बाबा भी तुम्हारी मा और पिता सब कुछ है तो जब तुम्हें इस हालत में देखते हैं तो तुम्हारे बाबा को बहुत दुख होता है इसलिए उठो अच्छे से सजो सवरो तैयार होकर फिर शे अपने काम की सुरवात करो और धीरे धीरे तुम सब कुछ सीख जाओगे और यही कार्या तुम्हें बहुत उचाई तक लेकर जाएगा क्योंकि एकदम ना तो कोई काम्याभी मिलती है ना ही हम कुछ भी पा सकते हैं धीरे धीरे मेहनत करते रहेंगे तु एक दिन काम्याभी अवश्या मिल जाएगी और यही कार्या तुम्हें बहुत सीखर तक ले कर जाएगा जिससे तुम्हारा नाम होगा और तुम चाहते हो कि तुम्हें जो नाम और शोहरत मिले तुम्हारे बाबा के नाम से ही हो तो बिल्गुल ऐसा ही होगा, सब तुम्हारे बाबा करेंगे, बस हार मत मानो, और फिर से उस कार्या को करने की कोशिश करो, तुम अवश्या काम्याब होगे, सदा खुश रहो, सदा जबते रहो, ओम साइराम, हर हर महादेव